हमेशा Reselling में हमें शिकायत रहती है कि हमें ऑर्डर्स नहीं आ रहे हैं, हमारी सेल नहीं निकल रही, हमसे कस्टमर प्रोडक्ट नहीं खरीद रहे। बहुत सारे ऐसे सवाल आप लोगों के मन में आते हैं और इसी वजह से मोस्टली लोग अपना Reselling बिजनेस को बंद कर देते हैं ऑर्डर्स ना आने की वजह से। लोग हमेशा सोचते हैं कि ऑर्डर्स नहीं आ रहे तो अब हमारी इनकम कैसे होगी, हम इनकम कैसे करेंगे। तो आज की वीडियो में आपको एक किस्सा सुनाने वाला हूँ, एक स्टोरी सुनाने वाला हूँ अपने दोस्त की कि कैसे वो Reselling के माध्यम से पच्चीस हजार रुपए पर डे के कमाता है और किस तरीके से ये पूरा प्रोसेस चलता है। यहाँ पे बहुत सारे लोगों के कंफ्यूजन होंगे कि जो फाइनेंशियल प्रोडक्ट होती हैं उनको सेल करना बड़ा मुश्किल रहता है। जो बैंकिंग सर्विस होती हैं, डीमेट अकाउंट्स होती हैं, म्यूचुअल फंड वगैरह होते हैं, ऐसी सर्विस को सेल करने में या रीसेल करने में बड़ी दिक्कत होती है। लेकिन मेरे जानने वाले एक दोस्त हैं जिनसे मेरी बात होती है, उन्होंने इस चीज़ का एक ऐसा सॉल्यूशन निकाल लिया है कि 20 से पच्चीस हजार रुपए आसानी से वो बैठे-बैठे कमाते हैं। उनकी स्टोरी सुनाने से पहले आप लोगों से निवेदन करना चाहूंगा कि इस वीडियो को कंप्लीट देखना, क्योंकि अगर आप भी इस स्ट्रेटेजी को फॉलो करते हो तो आप भी काफी अच्छा पैसा कमा सकते हैं। जैसे जैसे वो कमा रहे हैं पर डे का काफी अच्छा, वैसे वैसे आप भी कमा सकते हैं। तो स्टोरी को शुरू करते हैं। हुआ क्या था, एक मेरा दोस्त था जिसकी मोबाइल शॉप थी, जो मोबाइल रिपेयरिंग का काम करते हैं, उसका काम करते थे और उनके जो शॉप के बगल में थी वो एक बैंक थी। और होता क्या था कि बैंक के कस्टमर हमेशा उसके पास आते थे जो फोटो कॉपी करवाने का काम करते थे, किसी के, कोई मोबाइल रिपेयरिंग का काम करवाने के लिए आता था, कोई किसी और काम से उसके पास आता था, क्योंकि बैंक के पास भीड़ रहती थी तो बगल में ही दुकान थी, तो काफी ज्यादा दुकान बैंक के सहारे इनकी चलती थी। एक बार क्या हुआ कि मैं इनके पास गया, दुकान पे हम दोनों बैठे, ऐसी बात चल रही कि क्या हालचाल ले रहे एक दूसरे के, और ऐसे ही बैठे बैठे मेरे दिमाग में एक बात आई। मैंने उनसे बोला कि एक बात बताइए, अगर हम बैंक अकाउंट खुलवाएं इस बैंक में तो उसकी कितना मिनिमम बैलेंस ये लेते हैं, अकाउंट ओपनिंग चार्ज कितना लेते हैं। तो उसने बोला कि दो हज़ार रुपये लेते हैं और उसके बाद आपका बैंक अकाउंट खोल देते हैं। मैंने उसको तभी बोला, मैंने एक बात बताओ, अगर मैं आपको एक ऐसी चीज़ के बारे में बताऊं जिसमें आप बैंक अकाउंट भी खोल पाओ और आप किसी से भी एक रुपया भी ना लो और पर बैंक अकाउंट खोलने पर दो सौ सत्तर रुपये भी आपको मिल जाए तो कैसा रहेगा। उसने मेरे को तुरंत बोला कि रोहित अगर ऐसा पॉसिबल है तो जो मेरी दुकान है यहाँ पर सुबह से शाम तक इतने ग्राहक आते हैं बैंक के, जो नए अकाउंट खुलवाते हैं, बैंक वाले पैसे मांगते हैं कि इतने पैसे लगेंगे, अगर हम फ्री में खोलेंगे तो हमारे पर डे के अच्छे खासे अकाउंट खुल जाएंगे।
उसने बोला कि रोहित भाई मुझे भी बताओ कि किस तरीके से ये चीज़ चलेगी, कैसे बैंकों के साथ टाई अप होगा। जब मैंने उसे समझाया कि देखो बहुत सारे एप्लीकेशन ऐसे हैं जैसे OneCode, Bank Sathi, ग्रोमो, जो फाइनेंशियल प्रोडक्ट की Reselling की सर्विस देते हैं हम जैसे आप जैसे लोगों को। जैसे आप बैंक अकाउंट खोल सकते हैं इन एप्लीकेशंस की हेल्प से, जो जीरो बैलेंस बैंक अकाउंट होते हैं, डीमेट अकाउंट खोल सकते हैं। इसके अलावा क्रिप्टो में इन्वेस्ट वगैरह करने के लिए अकाउंट्स ओपन कर सकती हैं, लोन के लिए बहुत सारी चीज़ें जो बैंकिंग सर्विस होती हैं वो सभी आप इन एप्लीकेशन की हेल्प से कर सकते हैं। उसने दूसरा मेरे से सवाल पूछा कि रोहित कहीं ये फ्रॉड तो नहीं होंगे, कहीं ऐसा तो नहीं कि कस्टमर की डिटेल लेके उसका गलत यूज करें। फिर मैंने एप्लीकेशन को ओपन किया, ओपन करके उसको दिखाया कि इसमें जो बैंक है वो सभी पॉपुलर बैंक है, जैसे Kotak Mahindra, H D F C, Axis, तो अच्छी खासी बैंक हैं जिनके साथ आप बिजनेस करोगे, जिनके अकाउंट्स आप ओपन करोगे, तो उसको भरोसा हो गया। तीसरी चीज मैंने जब अपनी इनकम दिखाई कि देखो मैंने भी अकाउंट्स खोले हैं और मेरे को भी यहाँ से 10 से बारह हज़ार की इनकम हो गई है, तो उसको 100% भरोसा हो गया। हुआ क्या कि दूसरे दिन जब मैं उस रोड से निकल रहा, मैंने देखा कि उसने दुकान के ऊपर एक बैनर लगा दिया था कि यहाँ पे जीरो बैलेंस बैंक अकाउंट खोले जाती हैं, बस इतना लिखा था और 2-3 बैंकों के लोगो लगा दिए थे बैनर में। और उसके बाद क्या हुआ कि मैं उसके दुकान पे गया, मैंने भाई तुमने ये तो बहुत सही किया है। तो उसने बोला देखो 10 बजे बैंक ओपन होगी, अभी 8 बज रहे हैं, मैंने ये बैनर लगा दिया है और नौ साढ़े नौ बजे से लोग आना शुरू हो जाएंगे। तो हुआ क्या कि जब उन्होंने देखा कि ये चीज़ है, तो जैसे ही 9 बजे लोग बैंक में इकट्ठा होना शुरू होने वाले थे, बाहर खड़े थे, तो लोग उसके पास आने लगे, पूछने लगे। उन्हें पता था कि बैंक में तो मिनिमम बैलेंस रखना पड़ता है, यहाँ पे क्या सिस्टम है। तो इसने सभी को बताया कि हम जो बैंक अकाउंट खोल रहे हैं वो Kotak Mahindra, H D F C, Axis bank के खोल रहे हैं। इसके अलावा कुछ और भी बैंक हैं, हम आपसे कोई भी चार्ज नहीं ले रहे, ये जीरो बैलेंस अकाउंट है और इन फ्यूचर ये कभी बंद नहीं होंगे। आप अगर इन्हें यूज करते हो या नहीं भी यूज करते, और कोई भी मिनिमम बैलेंस रखने की रिक्वायरमेंट नहीं है, एक बार एक्टिवेट कराने के बाद लाइफ टाइम तक ये चलते रहेंगे। तो बहुत सारे लोगों ने सवाल भी पूछे कि भाई एक बात बताओ, हम आपसे अकाउंट खुलवाएंगे तो हमारी पासबुक, हमारा क्रेडिट कार्ड, हमारी चेकबुक ये कहाँ से मिलेंगी। तो उसने उनको समझाया कि वैसे तो बैंक आपके घर पे पहुंचा देती है, लेकिन अगर आपके घर पे नहीं जाती तो जिस बैंक में आप अकाउंट खुलवा रहे हो उस बैंक की ब्रांच में जाके आप कलेक्ट कर सकते हो चेकबुक वगैरह वगैरह सारी चीज़ें। तो सारी चीज़ें वही मिलने वाली थी, सभी सर्विस भी वही मिलने वाली थी, तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ होने वाली थी। तो उसने बहुत सारे लोगों के अकाउंट खोलना शुरू किया। तो पहले वो अकेला खोल रहा था और लोग काफ़ी ज़्यादा हो गए थे दुकान पे। उसने अपने दो भाइयों को कॉल किया, बोला, और तीसरा मेरे को कॉल किया, मेरे को बोला कि रोहित अगर तू आ सकता है दुकान पे तो आ जा, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा भीड़ हो गई है, काफ़ी ज़्यादा लोग अपने अकाउंट खुलवाने के लिए बोल रहे हैं। मैंने उसको एक और सॉल्यूशन दिया, मैंने एक काम कर, OneCode एप्लीकेशन में जा और जिसको भी अकाउंट खुलवाना है उनका नंबर ले और उनके नंबर पे लिंक भेज दे, वो उस लिंक पे क्लिक करके भी अकाउंट खोलेंगे तो भी तेरे को कमाई होगी। उसने बोला यार ये तो बहुत अच्छी चीज़ है, ये तूने पहले क्यों नहीं बताई। तो उसके बाद उसने सभी लोगों के नंबर लिए, सभी लोगों को लिंक भेजा, सभी लोगों को लिंक भेजने के बाद सभी ने अपना बैंक अकाउंट ओपन कर लिया। अब ओपन करने के बाद हुआ क्या कि उसको कोई भी कमीशन नहीं दिखा रहा, लगभग तीन दिन हो गए थे कोई भी कमीशन नहीं दिखा रहा था, लीड दिखा रहा था पेंडिंग में। अब भाई वो बड़ा परेशान, भाई इतने अकाउंट खोले अब क्या करें क्या करें, अभी तक तो पेमेंट भी नहीं दिखा रहा है, पेमेंट आया भी नहीं है। मैंने उसको बोला कि तू टेंशन मत ले, पैसे तेरे सेफ हैं, बस सात दिन का टाइम लगेगा, उनका अकाउंट डी उनका अकाउंट एक्टिव हो जाएगा और उसके बाद आपके पैसे आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएंगे। तो उसने मेरी बात पर भरोसा तो कर लिया क्योंकि इतने दिन की जान पहचान थी, और कुछ ही दिन बाद उसका जो पेमेंट आया, उसने काम बंद कर दिया था। दो तीन दिन काम करने के बाद उसने बैनर को उतार के रख दिया था कि अब पैसा आ जाएगा जब मैं दोबारा बैनर को लगाऊंगा। सात आठ दिन हो गए और उसका जो पेमेंट आया था, आप भरोसा नहीं करोगे, पैंतालीस हज़ार रुपये पेमेंट आया था। और उसको इतनी खुशी हुई कि जिस दुकान से मैं पूरे महीने में बीस हज़ार रुपये कमाता हूँ और दो दिन काम किया, तीन दिन काम किया तो पैंतालीस हज़ार रुपये का मेरे को पेमेंट यहाँ से मिल गया। उसने क्या किया, दोबारा से बैनर लगाया। बैनर लगाने के बाद क्या किया कि वो बैठ गया दुकान पर, लोग आते, लोगों से नंबर लेता और लिंक को उनको सेंड कर देता व्हाट्सएप पे या उनके नॉर्मल मैसेज में, और उनके ही फ़ोन पर क्लिक कर करवा के उनसे ही उस फॉर्म को सबमिट करा देता था, उनसे ही उस अकाउंट को एक्टिवेट करा देता था। कोई दिक्कत आती तो सामने खुद समझा देता था कि ऐसे ये चीज़ समझ लिख दो, इसमें ये नाम लिखो, इसमें ये डिटेल लिखो, इस तरीके से डिटेल को लिखवा देता था। तो इस तरीके से पूरा उसका काम चलता था और काफ़ी अच्छा काम अभी भी चल रहा है। तो मैंने उनके साथ ये चीज़ शेयर की और काफ़ी अच्छा उन्होंने पैसा कमाया। आप लोग भी कमा सकते हैं, आपको भी बस ये करने की ज़रूरत है कि जहाँ पे लोग आते हैं, जैसे बैंक के पास लोग आते थे और बैंक वाले दो हज़ार रुपये मिनिमम चार्ज लेते थे अकाउंट ओपनिंग, तो उसके बगल में ही जब उसने खोला कि फ्री में अकाउंट खोल रहे हैं, कोई भी मिनिमम चार्ज नहीं है, तो उसके पास लोग ज़्यादा आने लगे और उसका बिजनेस काफ़ी अच्छा चलने लगा। अभी भी वो ये काम करता है, अभी भी ये चीज़ चलती है, वो मेहनत नहीं करता, मेहनत दूसरे ही करते हैं क्योंकि उसे तो बस एक बार लिंक भेजना होता है और उसके बाद कमाई खुद करता है। तो आप भी इस तरीके से कर सकते हैं। पंद्रह से बीस हज़ार रुपये उसने एक एक दिन में उठाए हैं, मेरे सामने की बात है, मेरे को पेमेंट उसने दिखाए हैं तो मेरे सामने किया है। तो अगर आप लोग ये कहते हैं कि रीसेलिंग में ऑर्डर नहीं आ रहे, हम रीसेलिंग छोड़ रहे हैं, सेल नहीं हो रही, देखो करने वाले करते हैं, जिनको सेल करनी है, जिनको पता है किस तरीके से बिजनेस को चलाना है, वो किसी भी कंडीशन में कर लेते हैं, और जिनको नहीं करना उनके लिए सब कुछ भी हो जाए तो उसके बाद भी वो लोग नहीं कर पाते। तो इस कहानी से यही सीखने को मिलता है कि हमें अपनी अपॉर्चुनिटी की तरफ ध्यान देना चाहिए, हमें यह सोचना चाहिए कि कहाँ से सेल जनरेट हो सकती है, कि कौन सी जगह पे सेल हो सकती है, उन चीज़ों पे फोकस करोगे तो काफ़ी अच्छी सेल आप लोगों की भी ज़रूर होगी। बाकी कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कैसा लगा comment करके बताइए और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा देना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।